अगर दोस्तो आप भी अपने स्मार्टफोन में सेब किये गए किसी नंबर को डिलिट करना चाते हो, तो कैसे कर सकते हो? आज की वीडियो में हम आपको बहुती लेटेस्ट तरीके से बताएंगे कि कैसे आप किसी का नंबर डिलिट कर सकते हो, यानि कि दोस्तो ये कंटेक्ट लिष्ट में जिसका नंबर आप सेके हो यहां से अगर आप किसी का नंबर डिलिट करना चाओ, तो कैसे कर सकते हो आज की इस वीडियो में हम आपको बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही लेटेश्ट तरीके से बताने वाले हैं तो चलिए दोस्तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं भीना कोई देरी के तो सबसे पहले दोस्तो आपको अपने डैलर पैट को ओपेंड कर लेना है डैलर पैट को ओपेंड करने के बाद दोस्तो आपको कॉंटेक्ट लिस्ट पर क्लिक कर लेना है कॉंट क्लिक कर लेना है तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे दोस्तों आपका नंबर यहां से डिलीट हो जाएगा यानि कि जो आप नंबर से रहेंगे उसका इस तरीके से आप डिलीट कर सकते हो अगर दोस्तों आप एक ही साथ कई नंबर को अगर डिलीट करना चाहते हो तो इसके लिए दोस्तों आपको left hand side में edit का option देखने को मिल जाता है इस पर आपको click कर देना है जैसे इस पर click करेंगे दोस्तों आपको gg number को delete करना रहेगा उस पर आपको simply इस तरीके से click करने ला है जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे तो अगर मैं दो contact को यहाँ से delete कर मिल जाता है इस पर मैं click कर दूँगा अगर दोस्तों चाहते हो कि आपका smartphone जितना भी number सेव है smartphone के अंदर वो सारा delete करना तो दोस्तों यहाँ पर आपको right side में option देखने को मिल जाता है select all का इस पर आप जैसे ही click करेंगे दोस्तों आपकी smartphone में जितने भी contact में number सेव रहेगा वो सारा का सारा select एक ही बार में हो जाता है उसके बाद दोस्तों इहाँ नीचे option देखने को मिल जाता है delete का इस पर जैसे ही आप click करेंगे दोस्तों आपका सारा का सारा number यहां से delete हो जाता हूँ सिरक यह दो number डिलिट करना चाता हूँ तो इसके लिए मैं edit वाले option पर click करने के बाद दोस्तो इन दोनों को मैं इस तरीके से टिक कर दूँगा तो दोस्तो इस तरीके से सेफ किये गए नंबर को आफ अपनी स्माटफॉन से डिलीट कर सकते हो तो दोस्तो यह रही जानकारी अगर आपको जानकारी थोड़ा सा भी ययल्फूल और अच्छी लगी हो लाता रहता है तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ तक तक के लिए जैन जै वारत